विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा बुधवार को संध्या में इंटरमीडिएट के रिजल्ट आने के बाद देहात से लेकर शहरी तक ये चर्चा के विषय बना हुआ है रिजल्ट को लेकर। और उसी बीच आज हम अमनौर में पहुंचे हुए हैं और अमनौर की एक बच्ची ने प्रखंड का नाम रोशन करते हुए अपने कोचिंग का भी नाम रोशन की हुई है। इनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे ये कैसे तैयारी कर पाए और इतने कम समय में, क्योंकि बीच में कोरोना काल भी था, बाढ़ भी आया था और ये गांव में रहकर भी पूरे प्रखंड के नाम रोशन किए हैं। तो पहले इनसे परिचय ही कर लेते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
साजिया प्रवीण।
साजिया। साजिया, आप ये बताएं कि इतने अच्छे नंबर कैसे ला पाए आप?
सबसे पहले तो अपने सर लोग, पहले माता पिता, उसके बाद सर लोग का धन्यवाद करना चाहते हैं जो सर लोग इतने सहयोग दिए। सर लोग इतना अच्छा से कोचिंग में पढ़ाते थे, सब नोट्स वोट्स बनवाते थे, एन सी सब कवर करवाते थे, सब मतलब सबको लेकर कोरोना काल चूँकि बीच में आ गया था दो तीन महीना का, उसमें भी ऑनलाइन पढ़ा रहे थे, वीडियो भेज रहे थे, सब पढ़ा रहे थे, सब सब मतलब जितना सिलेबस होता है सब सर लोग कवर कर दिए, जिसके बाद हम लोग एग्ज़ाम दिए तो इतना नंबर ला पाए।
अच्छा। अच्छा, आपको ऐसा नहीं लगा कि कोरोना काल था बीच में, कोरोना काल का भी असर आपके ऊपर पड़ा? अभी जो नंबर लाए हैं इसका अगर कोरोना काल नहीं रहता तो इससे भी बेहतर नंबर ला सकें, ऐसा कुछ आपको महसूस अंदर से हो रहा था?
बिल्कुल सर सर दो तीन मंथ तो ऐसे ही हम लोग का चला गया। सर लोग उसमें बहुत सहयोग दिए, लेकिन फिर भी दो तीन मंथ ऐसे ही चला गया। अगर वो बीच में दो तीन मंथ के लिए कोरोना काल नहीं आता तो सर लोग और अच्छा कर पाते और हम लोग को भी और अच्छा कर पाते। वैसे सर लोग तो पूरा जितना सिलेबस हम लोग को, सर लोग पे पूरा भरोसा था कि सर लोग पूरा सिलेबस कवर कर देंगे।
साजिया, साजिया, हम यहाँ पर आपको रोकना चाहते हैं। आपको कितना नंबर आया अभी टोटल इंटरमीडिएट में?
चार सौ सत्ताईस,
और मैट्रिक में कितना आया था?
चार सौ छब्बीस।
यानी एक नंबर ज़्यादा बढ़ा पाए हैं इस बार ना?
Sir, yes sir.
तो ये कैसे पढ़ाई कर पाते और ऐस, ऐसे कैसे तैयारी कर पाए कि यहाँ तक पहुँच कर और इतने अच्छे नंबर ला पाए?
सबसे पहले सर लोग तो बोलते थे जितना हम कोचिंग में पढ़ा रहे उतना काफ़ी है, लेकिन फिर भी आप लोग सेल्फ स्टडी कीजिए, सेल्फ स्टडी से बहुत अच्छा नंबर ला पाते हैं, ला पाते हैं लोग। आप लोग भी अपना सेल्फ स्टडी कीजिए, बहुत अच्छा अंक ला पाइएगा आप लोग।
घर में कौन-कौन लोग थे आपको जो गाइड करते थे पढ़ने के लिए?
सबसे पहले मेरे पापा रोज़ शाम को आते थे और रोज़ शाम को आधा एक घंटा रोज़ गाइड करते थे, रोज़ डेली।
सर, आपकी बच्ची प्रखंड टॉपर आई है, कैसा लग रहा है आपको?
ये हम <clears throat> मेरा इरादा था कि ये चार सौ सत्ताईस नंबर लाई है ना, तो मेरा टारगेट था कि साढ़े चार सौ नंबर लाती।
जी। हाँ।
नाइन्टी प्लस, नाइन्टी परसेंट, मतलब नाइन्टी से ज़्यादा परसेंटेज नंबर उठाएगी।
जी।
लेकिन हो सकता है कि कहीं मिस्टेक हुआ हो गया हो,
जी।
लेकिन बहुत हमको खुशी हो रही है इस बात की कि अपने प्रखंड में अच्छा नंबर उठाई है।
आपको ये खुशी कैसे जाहिर करना चाहते हैं कि अब मेरी बच्ची 427 नंबर लाई और पूरे प्रखंड के नाम रोशन की, तो अभी आपको कैसा महसूस हो रहा है?
महसूस बहुत अच्छा हो रहा है और इसके बाद में मेरा मकसद है कि वो कोटा जाए, अच्छा से तैयारी करे।
इनकी सपना है, आप भी एक डॉक्टर हैं, इन्होंने बताया, और इनको भी डॉक्टर बनना है और डॉक्टर में काफ़ी पैसे की आवश्यकता होती है।
और
आप कैसे सर ये मैनेज कर पाएंगे वो कि कोटा में जाकर ये पढ़ाई कर पाए?
मेरा लक्ष्य ये है कि ये अच्छा से स्टडी करे वहाँ जा कर के और सिक्स हंड्रेड प्लस मार्क्स लाए। जब सिक्स हंड्रेड प्लस मार्क्स लाएगी तो पैसा की तो ज़्यादा ज़रूरत होगा नहीं, गरीब तबका का लोग भी पढ़ सकता है इसमें। सिक्स हंड्रेड प्लस लाने के बाद
यानी आपको विश्वास है कि मेरी बच्ची पढ़कर अपने बल पर ले सकती है?
बल पर, अपने बल पर ही पास करेगी, किसी का मदद की ज़रूरत नहीं है।
क्या नाम पड़ेगा सर आपका?
मोहम्मद शाहिद अंसारी।
इनकी बड़ी बहन भी बैठी हुई है मेरे साथ, उनसे बात करने की कोशिश करें। क्या नाम पड़ेगा आपका?
नाजिया प्रवीण।
नाजिया परवीन।
Yes sir.
नाजिया, ये हमको बताएं, ये छोटी वाली बहन को आप कितना केयर करते थे और कैसे गाइड करते थे कि 427 नंबर लाकर आज पूरे प्रखंड के नाम रोशन की है?
मैं तो चाहती थी मैं जितना की उससे बेटर मेरी बहन करे और ये कोरोना के वजह से इसकी पढ़ाई अच्छी नहीं हो पाती थी तो मैं अपना नोट्स देकर इसको बताती थी कि एलेवन खुद से कंप्लीट करो और सर्स का गाइडलाइन लो और सर के कंटेक्ट में रहो, ऐसे सर सपोर्ट करेंगे तो एलेवन कंप्लीट हो पाएगी और ट्वेल्थ तब तक शायद कोरोना काल चली जाएगी तो सर सपोर्ट तो करेंगे ही। और एलेवन में कोरोना रहते हुए सर लोग ये ऑनलाइन क्लासेस करवाते थे और ये करती थी और मैं नोट्स अपनी दे दी थी, उससे भी ये बहुत हेल्प इसको मिला था।
बिल्कुल, आपको एक और बात आपसे सवाल करना चाहते हैं, ये डॉक्टर बनना चाहती हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे साजिया बैठे हैं और साजिया ये पूरे प्रखंड के नाम रोशन की है, इसलिए TNP NEWS भी इनको बधाई देता है कि पुनः इनको कि इससे भी जिनकी लक्ष्य है डॉक्टर बनने की, वो डॉक्टर बने और डॉक्टर बनती हैं तो फिर सबसे पहले आकर TNP NEWS कवर करने की कोशिश करेगा और दिखाने की कोशिश करेगा। तमाम खबरों के लिए बने रहे न्यूज़ टीएनपी पे। तब तक के लिए धन्यवाद।